मैं Unacademy पे एक एजुकेटर भी हूँ। फॉलो करने के लिए बस आपको इतना करना है कि वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, वहाँ पर क्लिक करके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। और मेरे द्वारा बनाए गए VDO बैच के स्पेशल हिंदी के कोर्सेज वहाँ चल रहे हैं। जल्दी वहाँ GS की भी टेस्ट सीरीज स्टार्ट होने वाली है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने ना फॉलो किया वो फॉलो कर लें और निःशुल्क इसका लाभ ले सकते हैं। और मुझसे पर्सनल चैट भी आप SMS के थ्रू चैट भी कर सकते हैं।
तो दोस्तों मैं आप छात्रों के लिए लेकर आया हूं बहुत ही इंपॉर्टेंट, जैसा कि आपको पता है कि UPSSSC VDO की परीक्षा की प्रिपरेशन मैं आप छात्रों को करा रहा हूं। और मैंने आपसे कहा था कि जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे सारा तथ्यों का संकलन मैं आपको दूंगा और लेक्चर वीडियो के माध्यम से। और आज मैं जो पार्ट लेके आया हूँ प्राचीन भारत का, जैसा कि आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पर, तो दोस्तों जिसका नाम है हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता या कांस्ययुगीन सभ्यता है। और 100% मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि अगर आपके वीडियो के एग्जाम में इस सेक्शन से क्वेश्चन आएगा तो इस वीडियो के बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा। तो वीडियो ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक देखिएगा। और चैनल ना सब्सक्राइब किया अभी तक तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों देखिए, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं लेकर आया हूं आप सभी छात्रों के लिए हड़प्पा सभ्यता के, तो पहली बात तो आप जान लीजिए जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि हड़प्पा सभ्यता कैसी सभ्यता थी। हड़प्पा सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। यहाँ से भी क्वेश्चन पुटअप होता है और मैं वही फैक्ट लेके आया हूँ जो बार बार आपके इस पैटर्न के एग्जाम में, इस लेवल के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और इसको कांस्य युगीन सभ्यता एवं आद्य ऐतिहासिक सभ्यता भी कहा जाता है। अगर इस प्रकार का भी नाम आ जाए तो नाम में कन्फ्यूजन मत रखिएगा। इस सभ्यता का आकार दोस्तों क्या था? त्रिभुजाकार था। और यहाँ से देखिए जो उत्तरी छोर है जो मांडा जम्मू कश्मीर में, ठीक है, दक्षिणी छोर इसका दायमाबाद महाराष्ट्र है, ठीक है। उत्तरी छोर आपका मांडा जम्मू कश्मीर, दक्षिणी छोर दायमाबाद महाराष्ट्र, पूर्वी आपका आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश में है, पूर्वी छोर है, एवं आपका जो पश्चिमी छोर है वो सूत कांगेडोर पाकिस्तान में है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं। तो ये सारे तथ्य मैं समाहित किया हूँ इस वीडियो में। आगे बढ़ते हैं। प्रथम जो ज्ञात स्थल है दोस्तों हड़प्पा का, वो ठीक है, वो हड़प्पा है। प्रथम ज्ञात स्थल हड़प्पा है। उसे खोज करता थे दयाराम साहनी 1921 में। ये फैक्ट आप सभी छात्र जानते होंगे और यहाँ से क्वेश्चन बार बार बनते हैं। और इसकी फ्री PDF मैं जल्द ही टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दिया है, वहाँ से आप देख सकते हैं, वहाँ से लिंक ज्वाइन कर सकते हैं। और एक इम्पॉर्टेंट HISTORY आपका GS की बुक जो मैं बार बार बोलता हूँ उसका भी मैं लिंक दे दूँगा, आप उसको देख सकते हैं, उसको परचेस कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है वहाँ पर। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि जो सबसे बड़ा स्थल है हड़प्पा का वो है दोस्तों मोहनजोदड़ो, और इसका लगभग 250 हेक्टेयर है। और इससे खोजकर्ता कौन थे? राखल दास बनर्जी, ठीक है, राखल दास बनर्जी थे। हड़प्पा सभ्यता में जो ज्ञात 1500 स्थलों में सबसे ज़्यादा जो स्थल ज्ञात थे वो थे गुजरात और लोथल नामक जो बंदरगाह है वो गुजरात में। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि बताइए लोथल बंदरगाह कहाँ, हड़प्पा के किस स्थान से है? लोथल से गुजरात कहाँ पर है? गुजरात में। धौलावीरा स्थल के उत्खननकर्ता दोस्तों जो धौलावीरा है उस स्थल के उत्खननकर्ता RS Bisht है। ये भी क्वेश्चन आपका बन जाता है कभी कभी। तो आगे बढ़ते हैं।
बात करते हैं रोपड़ की, तो रोपड़ के जो उत्खनन करता है वो यज्ञदत्त शर्मा जी थे, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त सामग्री, अब सामग्रियों से भी आपका सेक्शन बनता है कि आपको चार ऑप्शन दे दिए जाएंगे, उसे पूछा जाएगा कि कौन सी सामग्री कहाँ से आपको मिली। तो मोहनजोदड़ो से देखिए क्या क्या चीज़ें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पहली बात तो विशाल स्नानागार मोहनजोदड़ो से मिला था। कांस की नर्तकी की मूर्ति, जो कांसे की मूर्ति थी नर्तकी की, ठीक है, नृत्य मुद्रा में, वो आपकी मिली थी। पशुपति शिव की मूर्ति आपकी मिली थी। और सबसे बड़ा फैक्ट आपका सूती कपड़ा, सूती कपड़ा भी आपका कहाँ से, मोहनजोदड़ो से। और विशाल अन्नागार जो आपका प्राप्त हुआ था वो था मोहनजोदड़ो से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है। हड़प्पा से देखिए क्या क्या मिला था, तो हड़प्पा से दोस्तों आपका मिला था पीतल का इक्का, ठीक है, पीतल का इक्का, गेहूँ जौ, ठीक है, जो अनाज थे गेहूँ जौ हड़प्पा से। आपकी जो श्रमिक बस्ती या श्रमिक आवास कह सकते हैं वो हड़प्पा से था। और R37 एक कब्रिस्तान वहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये स्थलों से प्राप्त हुए क्वेश्चन भी आपके एग्जाम पैटर्न में आते हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं सूरकोटदा से प्राप्त सामग्री। तो जो जो इंपॉर्टेंट सामग्रियां हैं जहां से क्वेश्चन पुटअप होते हैं वो मैं लेकर आया हूं उसमें। तो घोड़े की अस्थियाँ, अगर बात घोड़े की अस्थियों की आए तो सूरकोटदा से। और लोथल से प्राप्त सामग्री क्या है, मृणमूर्ति, ठीक है, लोथल से प्राप्त सामग्री मृणमूर्ति। तो सूरकोटदा से इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाता है, बड़ा बताइए कि हड़प्पा स्थल से घोड़े के साक्ष्य कहाँ से मिले, तो वो है सूरकोटदा। बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। कालीबंगा की बात करें तो जुते हुए खेत, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट होता है। हवन कुंड भी है, अलंकृत ईंटें भी हैं, ठीक है। तो जुते हुए खेत, हवन कुंड, अलंकृत ईंटें कहाँ से, कालीबंगा से। चलिए आगे बढ़ते हैं। बनवाली हरियाणा से देखिए क्या क्या मिला था, जौ एवं हल के साक्ष्य, ठीक है, जौ एवं हल के साक्ष्य मिले, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर। और तांबे के बाण, ठीक है। इस सभ्यता में क्या क्या चीज़ें नहीं मिली थी बात करते हैं तो सिंह, ऊंट, मंदिर, लोहा तथा मुद्रा के साक्ष्य नहीं मिलते हैं। और हड़प्पा सभ्यता में आपको गाय का भी कहीं नाम नहीं मिलेगा, बल्कि कुबड़ वाले बैल का उल्लेख है, लेकिन गाय का कहीं उल्लेख नहीं है। और पिगट महोदय जी ने ये कहा था कि हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा था, ठीक है, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा था। और मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपका आता है कि मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ क्या है, तो मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ है मृतकों का टीला, ये फैक्ट ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंधु सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय दोस्तों कृषि था और इनकी जो लिपि थी वो भावचित्रात्मक थी, ठीक है, भावचित्रात्मक थी। तो मैं बार बार आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अब आप बिल्कुल सीरियस हो जाइए VDO के एग्जाम के लिए। जिस तरह से मैं आप लोग के लिए मेहनत कर रहा हूँ, आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप इसे डबल मेहनत करेंगे, तब जाकर आप अपने मंजिल को पा सकते हैं। क्योंकि जो थोड़े बहुत बचे हुए दिन हैं आपके पास हार्डली, तो उसमें काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी। और मैं आप लोग को जितना अपने तरफ से बन सकेगा उतना स्टडी मटेरियल में प्रोवाइड कराऊंगा। ये लेक्चर वीडियो है, फिर इसका मैं मॉक टेस्ट, इसी क्वेश्चन पर आधारित मॉक टेस्ट भी बनाऊंगा, जिससे आपकी बार बार पुनरावृत्ति हो जाए। सिंधु सभ्यता के लोग क्या करते थे दोस्तों, किसकी उपासना करते थे, मातृदेवी की। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मातृदेवी की उपासना।
तो दोस्तों अगला जो फैक्ट है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि हड़प्पा सभ्यता या सिंधु घाटी सभ्यता में गाय के साक्ष्य नहीं मिले थे, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता ही बनता है। और जो चांदी के सर्वप्रथम जो साक्ष्य थे विश्व में, पूरे विश्व में चांदी के सर्वप्रथम साक्ष्य आपके हड़प्पा में ही मिले थे, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। लोथल एवं कालीबंगा से युग्म समाधि मिली, यानी पुरुषों के साथ स्त्रियों की भी समाधि मिली है। तो यहाँ से ये साक्ष्य पता चलता है कि सती प्रथा का भी प्रचलन था, पुरुषों की मृत्यु के बाद स्त्रियों की भी वहाँ पे समाधि थी। तो लोथल एवं कालीबंगा, ये फैक्ट ध्यान रखेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा में शवों को दफनाने, ठीक है, जो हड़प्पा सब में था कि शवों को दफनाया जाता था, जबकि मोहनजोदड़ो में जलाने की प्रथा थी। ये दो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, दफनाना हड़प्पा में, जलाना मोहनजोदड़ो में। सिंधु सभ्यता में मुहरे बनाने में जो प्रयोग हुआ दोस्तों वो था सेलखड़ी, ठीक है, सेलखड़ी का प्रयोग मुहरे बनाने के लिए होता था। बात करें कालीबंगा तो वो कहाँ पर है? हनुमानगढ़ी राजस्थान। कालीबंगा हनुमानगढ़ी राजस्थान, ये बार बार क्वेश्चन पुटअप होता है, जगह का नाम भी पूछा जाता है। रोपड़ की बात करें तो पंजाब। लोथल कहाँ पर है दोस्तों? अहमदाबाद गुजरात में, ठीक है। तो दोस्तों अब बढ़ते हैं एक और महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट फैक्ट की तरफ, जहां से क्वेश्चन बनते हैं कि ये पूछा जाता है कि नगर और उनसे संबंधित नदियां। तो यहां पर आप देखिए दोस्तों, सारे मैं नगरों का और संबंधित नदियों को लेकर आया हूं, तो कोई क्वेश्चन आपका छूटने नहीं वाला है। मोहनजोदड़ो जो दोस्तों है वो है सिंधु नदी पे, ठीक है। हड़प्पा कौन सी नदी पर है कि ना आपका रावी नदी पर। रोपड़ की बात करें तो वो सतलज नदी, मांडा चिनाब नदी, कालीबंगा घग्गर नदी, ठीक है। फिर से मैं दोहरा दे रहा हूँ, मोहनजोदड़ो सिंधु नदी, हड़प्पा रावी नदी पर है, रोपड़ सतलज नदी, मांडा चिनाब नदी, कालीबंगा घग्गर नदी। इसके बाद आगे बढ़ते हैं लोथल। दोस्तों लोथल ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बार बार बन जाता है क्वेश्चन। लोथल का किस नदी के किनारे पर है? भोगवा नदी, ठीक है, भोगवा नदी। सूत कांगेडोर, ठीक है, सूत कांगेडोर की बात करें तो दोस्तों वो है दास नदी। आलमगीरपुर संबंधित है हिंडन नदी, आलमगीरपुर आपका उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। कोट दीजी की बात करें तो वो भी सिंधु नदी पर है, और चहुदोड़ो की बात करें तो वो भी सिंधु नदी पर है। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखा कि कितने इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आप छात्रों को लेकर आया हूँ। तो आपसे बस रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मैक्सिमम शेयर कर दीजिएगा, साथ साथ मुझे Unacademy, ट्विटर, फेसबुक और टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लीजिए। फ्री PDF Telegram channel मिल जाएगी और भी उपयोगी इंटरेस्टिंग इसी प्रकार से टॉपिक वाइज आपको लेक्चर वीडियो मेरे चैनल पर मिलेंगे, तो बने रहिए मेरे साथ। दोस्तों वीडियो देखने में बहुत बहुत धन्यवाद।